दोस्तों स्वागत हैं आपका हमारे इस वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कुछ ऐसे बूरे काम जो कि हम सवेरे करते हैं जो कि आगे चल कर दोस्तों हमारी हेल्थ के लिए हमारी शरीर के लिए बहुत ही नुकसान दायक होते हैं यानि कि कुछ ऐसी आदितें जो कि हमें सवेरे नहीं अपनाने चाहिए, सवेरे के लिए हमें नहीं डालने चाहिए तो चलिए इस वीटियो में दोस्तों हम जान लेते हैं नंबर वन ने दोस्तों हमें कभी भी सवेरे देर तक सोना नहीं चाहिए अगर हम देर तक सोते हैं तो ये हमारे स्वास्थे के लिए बहुत ही नुकसान दायक होता है ये आगे चलकर हमारे सरीर में कई बीमारिया दोस्तों पैदा कर सकता है ज्यादा देर तक सोने से हमारे सरीर में मोटा पे का विकास होता है जोकी आगे चल कर हाठ की समस्याओं जैसी बड़ी विमारिया दोस्तों हमें दे शक्ती है देर तक शोने से हमारे शरीर में दोस्तों depression का विकास होता है दाइबिटीस जैसी बिमारियां देर तक सोने से हो सकती है इसलिए आप ध्यान दे कि आप कभी भी सवेरे देर तक न सोई नश्य दोस्तों एकदम से बिस्तर से अगर आप उठ जाते हैं तो ये भी आपकी शरीर के लिए बहुत ही नुक्सान दाइग होता है ऐसा करने से दोस्तों BP का जो लेवल होता है ब्लड प्रेशर वो एकदम से लो हो जाता है और उस दोरान हमें चक्कर भी दोस्तों आ सकते हैं और हाट अटेक की समस्या भी दोस्तों हो सकती है आपने कई बार नोटिस किया हो आप एकदम से नीन से उठकर अगर चलने लग जाते हैं तो उस दोरान आपको चक्कर आ जाते हैं वो इसी कारण दोस्तों आते हैं नेश्ट दोस्तों अगर आप उठकर सवेरे उठकर तुरंत पानी नहीं पीते हैं यानि कि पानी का सेवन नहीं करते हैं तो वो भी आपके शेरिर के लिए नुकसान दायक होता है यानि कि आपको पानी पीना ज़रूरी है इससे क्या होता है दोस्तों अगर आपको कब्ज की समस्या है तो वो खत्म हो जाती है अगर आप सवेरे पानी का सेवन करते हैं बोड़ी में जो पानी की पूर्ती होती है वो सवेरे अगर आप पानी उठकर पी लेते हैं तो उससे पूर्ती हो जाती है साथ ही एनरजी की कमी दोस्तों नहीं होती है और सवेरे उठकर पानी पीना ये गंटे के अंदर दोस्तों आपकी शरीर से जो भी गंदगी होता है वो बाहर निकाल देता है इसलिए आप ध्यान दे हमेशा सवेरे उठते ही आप पानी का ज़रूर सेवन करें नेश्ट दोस्तों एक्सराइज न करना जिहां दोस्तों एक्सराइज मिस करने से मोटा पाथ, ठकान, एनरजी की कमी, बीपी और डायबिटीज जैसे दोस्तों रोग हो सकते हैं आप सवेरे उठकर आराम से लगबग 10-15 मिनट तक योगा या फिर एक्सराइज आप ज़रूर करें यह आपके शरीर के लिए बहुत लाबकरी होती है और अगर आप ज्यादा कर सकते हैं तो भी कर सकते हैं लेकिन आप 10-15 मिनट आप योगा या एक्सराइज ज़रूर करें बहुत से लोगों की दोस्तों आदत होती है कि अगर वे सवेरे चाय नहीं पीते हैं तो उनकी नींद नहीं उड़ती है यानि कि उठने के लिए उनहीं चाय का सेवन करना ज़रूरी होता है अगर ये आदत दोस्तों आपकी है तो ये सबसे बूरी आदत होती है इससे क्या होता है कि दोस्तों आप सवेरे उठते ही बासी मू चाय पी लेते हैं जिससे कि आपके शरीर में एसिड का लेवल जो होत सेवन करें गुन गुना पानी यानि कि न तो ठंडा नहीं ज्यादा गर्म पानी दोस्तों और आखरे दोस्तों सवेरी का जो नास्ता करते हैं उसमें आप ज्यादा हेवी या मीठे पदार्तों का सेवन न करें इसके कारण दोस्तों अगर आप सवे रही हेवी खाना खाते हैं तो उसके कारण आपको ठकान हो सकता है आपका मोटा पाब बढ़ सकता है उसे के सास्थ शेरीर में सुस्थी आ सकती है और ज्यादा मीठा अगर आप खाते हैं तो इससे सुगर और बीपी बढ़ने की दोस्तों संभावना रहती है तो दोस्तों ये थी कुछ ऐसी आदतें जो कि हमें सवेरे नहीं अपनानी चाहिए अगर आप कोई जानकरी पसंद आई हो तो हमारा चैनल आप ज़रूर सब्सक्राइब करें तर्णिवाद दोस्तों